शादी के एन वक्त पर घर से भाग जाएंगी अर्शी, एक बार फिर से जहनक बनेंगी अनिरुद की दुनहनिया सीरियल जहनक में अनिरुद और अर्शी की शादी की तयारियां चल रही है तो ही दोलों की शादी की रस्मों के दोरान अर्शी और अनिरुद्ध को एक साथ देख़ जनक को भी जलन होने लगी है अनिरुद्ध जनक को जलाने के लिए और उनके मुँ से जहारे इश्क सुनने के लिए बार बार उन्हें जलाने की कोशिश कर रहे है तो यह अनिरुद्ध और अर्षी की शादी के एक एक पल के पास आने पर जनक की बेचैनी और भी ज्यादा बढ़ती जा रही है लेकिन जनक अपने दिल का हाले दिल कहें भी तो किस से आखिर वो अपनी दीदी अर्षी का घर जो अनिरुद्ध के साथ बसने जा रहा है उसे उजाड़ना भी तो नहीं चाहती फैर जनक की ये दुविदा जल्दी दूर हो जाएगी और जनक के बिना कुछ सोचने और समझने से पहले ही एक बाद फिर से जनक और अनिरुद्ध की शादी हो जाएगी वो भी पूरे रस्मों और रिवाजों के साथ दरसल अनिरुद्ध और अर्शी की शादी की रस्मों के दौरान ही अर्शी को कॉल आएगा और उन्हें एक बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट का ओफर मिलेगा जिसे अर्शी सुपल स्टार बन जाएगी अर्शी किसी भी कीमत पर इस प्रोजेक्ट को छोड़ना नहीं चाहेंगी और अपने करियर के लिए शादी के मंड़प से ही गायब हो जाएगी अर्शी के इस तरह से भाग जाने से अनिरुद्ध और सभी घरवालों को जोरदार जटका लगेगा और ऐसी सिचुएशन में अनिरुद्ध उसी मंडप में जणक के साथ शादी कर लेते हैं इस्टापलस का ये शो आपको कैसा लगता है फटफट कॉमेंट कीजिए और हमें बताइए साथ ही सब्सक्राइब कीजिए निउस अस्टीरिया